हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों दोस्तों एक बर मैं फिर आपके लिए लेक्या है हूँ गुड नियूज गुड नियूज यह है कि रेल्वे गुरूप डी की वेकेंसी आ चुकी है और यह बंफर वेकेंसी होगी 2018 की जिसमें कुल पद हैं 827 byapter की दोस्तों सही और 100 सही पूरी जानकरी के साथ मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकरी देने वाला हूँ हमारे साथ वीडियो में बने रहें और पूरी जानकरी ले लें चलिए स्टार्ट करते हैं यह दोस्तों नोटिफिकेशन है देग पा रहे होंगे हैं लिखा हुए गवर्बेर्मेंट ओफ इंडिया स्ट्री ओफ ॊ्रियल वेस रिकोर्म्न बोल्ट इन पीपर में रिकोर्मन्त निकाली हुई थी रेलम्वे ने आप यहां देख पा रहे होंगे मैं आपको जूम करके तो नहीं दिखा पाऊंगा बट आप ये देख लीजे कि इसमें जो notification आया हुआ ये employment notice यहाँ पर दिया हुआ ठीके na employment notice चलिए आगे देखते हैं मैं आपको पूरी news दूँगा सब कुछ बताऊंगा कब से online होगा date क्या है online की last date क्या है freeze क्या है कहां कहां से apply आप कर सकते हैं eligible है की नहीं है iti मांगा है की नहीं मांगा है सारी जानकारी दूँगा अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है और bell icon को press करने bell icon को press करने से आपको notification जो है timely मिलते रहेंगे चलिए यह notification दोस्तों यह requirement बोल्ट paper में आया हुआ था notification ठीक है न यह इसमें दिया हुआ है अच्छा मैं यहाँ पर आपको दिखा दू online की जो date दी है education qualification SCVT और SCVT या NCVT कोई भी diploma हो आपके पास ITI और 10th आप पास होने चाहिए ठीक है चलिए आगे और भी news है देख लिजे अच्छे से news यह है कि जो railway ने vacancy निकाली हुई है उसका advertisement number आप देख पा रहे होंगे CEN02-2018 मतलब 2018 की vacancy है और requirement category आप देख पा रहे होंगे group D की post है total number of vacancies 12907 vacancy है age limit 18-31 साल है और जो लोग 18-31 साल के between नहीं है उनकी यह ज़्यादा है वो apply नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए भी option है qualification आप देख पा रहे होंगे 10th और ITI किसे NCVT हो आपका या SCVT हो कोई भी चलेगा ठीक है application mode क्या है online online अब apply कर सकते हैं अच्छा दोस्तों ये good news आपके लिए ये भी है कि इसमें options रखे गए हैं आप online exam देना चाहते हैं या return exam देना चाहते हैं दोनों option है इसमें ठीक है तो देख लीज़े मैं आपको पूरी जनकारी दूँगा कैसा क्या है इस पूरी वेकेंशी में date of online application start हो जाएगा 10 फरवरी शे और last date है 12 March ठीक है दोस्तों चलिए आगे आते हैं आप कहा अच्छा वेकेंशी इसमें कौन कौन सी है तो वेकेंशी आप देख पा रहे होंगे ग्रुप डी की वेकेंशी कौन कौन सी गैंग मैं की है स्विच मैं की है ट्रैक मैं की है और कैबिन मैं की है लेवर मैं की है पॉइंट्स मैं की है हेलपर की है ठीक है और ग्रेट डी स्टोर की है की मैं की है center की है welder की है fitter की है porter की है ठीक है helper ये mechanic helper होगा ठीक है और ये helper की vacancy है और चलिए आगे देखते हैं ये vacancies के आपने जानकारी ले ली अब यहाँ पर आपको जानकारी ये मिलेगी कि जो over age हो चुके हैं लोग 18 और 31 से भी 18 31 के between ना होकर के उनकी 31 से जादा age है तो अच्छा इ होनी है वो समझ लीजे एक साथ 2018 से गढ़ना करनी है ठीक है तो इसके according ही गढ़ना होगी एज की अगर eligible हैं आप 18 साल के हो चुके हैं तो apply करिए अदरवाइस बिल्कुल भी apply मत करिएगा जो 18 के नहीं हुए अभी अगर apply करते हैं तो आपका form तो online हो जाएगा बट आपको exam और के शाम देने को हो सकता है ना मिलेग एड्मेट कार्ड आपका नहीं आएगा ठीक है चलिए जान लीजे किन काटेगरी के लिए किन को किन को चूट कितनी मिलनी है को 5 साल की मिलेगी ओपीष्टी को 3 साल का एज रिलेक्जेशन मिलना है ठीक है और बाकि को 5 साल का PWD वाल समपूर जानकारी मिल जाएगी पूरी पूरी जानकारी इसमें आपको मिलेगी education की education क्या है education जो candidate who have passed who have passed जो pass हो चुके है high school और ITI equivalent examination cancelled application for application for the railway group d application form if you have appeared मतलब अगर आप appeared है recently in final stage exam and waiting आप वेट कर रहे हैं for the result result का then you can also submit for the application application form submit कर सकते हैं अगर आप result का इंतजार कर रहे हैं तो कब का final stage का ठीक है अच्छा railway की railway group d की जो salary है group d की salary लिए अठारा जार रुपए है ठीक है अठारा रुपए से स्टाल्टिंग है ठीक है ना अच्छा और लास्ट में मैं आपको दिखा दू application fees आपको कितनी देनी इसके लिए application fees आपको देनी है पांसु रुपए देनी है जनरल ओभीशी वालों के लिए और अच्छा चलिए अब आपको सेलेक्शन प्रॉसेस बता दिया जाए सेलेक्शन प्रॉसेस आपका क्या होने वाला सेलेक्शन प्रॉसेस यह होगा कि पहले तो आपका computer-based test होगा यह नहीं सीवीटी कंप्यूटर बेस टेस्ट होगा सीवीटी हो सकते आपके option जैसा आप चूज करेंगे इसमें ठीक है ना आप अगर उसमें इसके बाद आप जॉब के लिए तयार हो जाए और जॉब करिए ठीक है तो दोस्तों मेरी यह वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो प्रिस लाइक करिएगा लाइक करना बिलकुर भी मत बूलिएगा लाइक करने से मुझे मोटिविशन मिलता है मैं आपके लिए ऐसी निऊ बढ़े और अच्छी वीडियो लाता रहोंगा इसलिए मेरी चैनल और अब बैल आइकन को ब करने से बाई को ब्रला दोस्तों